नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों बात करने वाले हैं आज की बहुत ही महत्वपूर्ण खबरों के संबंध में। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं PET 2022 के रिजल्ट को लेकर। देखिए अभी एक घंटे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में आपको बताया था कि PET 2022 का रिजल्ट आज आने के पूरे चांस हैं। और दोस्तों जानकारी अब कुछ देर पहले ये मिली है कि PET 2022 के रिजल्ट पर जो मीटिंग आयोग में होनी थी वो शुरू हो चुकी है। देखिए कोई भी रिजल्ट UPSSC जारी करता है तो उससे पहले मीटिंग जरूर होती है। तो PET 2022 के रिजल्ट को लेकर आयोग के अंदर मीटिंग शुरू हो चुकी है और आज इस बात की पूरी पूरी उम्मीद है कि आज आपका PET 2022 का रिजल्ट जारी कर दिया जाए। ठीक है दोस्तों, तो PET 2022 वाले छात्र तैयार रहें, एडमिट कार्ड निकालकर आज आपको परिणाम देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं VDO भर्ती 2018 के री एग्जाम की डेट को लेकर। देखिए छात्र बहुत दिनों से बार-बार परेशान हैं और बार-बार कमेंट करके पूछते हैं कि सर आप हर भर्ती का न्यूज़ देते हैं लेकिन VDO re exam की डेट क्यों नहीं बताते। देखिए VDO re exam की अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए आयोग के अंदर मैं काफ़ी दिनों से इस बात की जानकारी निकालने का प्रयास कर रहा हूं कि आखिरकार इसकी परीक्षा किस मंथ में हो सकती है। तो जानकारी मुझे बार-बार यही मिल रही है कि ये परीक्षा आपकी अप्रैल के महीने में upsssc करवा सकता है। ठीक है, अप्रैल आप मानकर चलें कि इसकी परीक्षा 99% अप्रैल में हो जाएगी। देखिए मेरा काम किसी को बहकाना तो है नहीं, जो जानकारी मिलेगी बिल्कुल वही आप तक पहुंचाई जाएगी। तो आप बिल्कुल अप्रैल मानकर तैयारी को आगे बढ़ाते रहें। और जानकारी मुझे ये मिली है कि फरवरी के महीने में आपको कोई ना कोई ऑफिशियल नोटिस VDO 18 के री एग्जाम के संबंध में देखने को मिल सकता है। इसलिए जितने भी छात्र VDO 18 वाले हैं वो बिल्कुल अप्रैल मानकर तैयारी को आगे बढ़ाते रहें और फरवरी में आपको हर हाल में कोई ना कोई ऑफिशियल नोटिस इस भर्ती को, अ, इस भर्ती के स-, अ, संबंध में देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं upsssc की इस भर्ती में बड़ा झोल हो सकती है रद्द। जी हाँ दोस्तों, जानकारी मिली है एक भर्ती को लेकर और upsssc की वो भर्ती है विज्ञापन संख्या पाँच बटे दो हजार अठारह। ठीक है, दोस्तों, यानी कि वो भर्ती है मंडी इंस्पेक्टर की भर्ती, ठीक है। मंडी इंस्पेक्टर की जो भर्ती है, इस भर्ती को चार साल से ऊपर का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक UPSSC ने इस भर्ती पर कोई भी एक्शन नहीं लिया है। तो इस भर्ती को लेकर कुछ जानकारी ये मिली है कि ये भर्ती रद्द होने की कगार पर है और इस भर्ती में अस्सी प्रतिशत से ज्यादा झोल पाया गया है। और ये बात आपको मैंने पहले भी बताई थी, लेकिन कुछ छात्रों ने मेरी इस बताई बात पर कमेंट किए थे कि सर आपको कुछ नहीं पता है और ये भर्ती रद्द नहीं होगी, UPSSC इस भर्ती का डीवी करवाएगा, ठीक है। तो आज फिर जानकारी मिली है इस भर्ती को लेकर कि इस भर्ती में अस्सी परसेंट से अधिक झोल है और इस भर्ती की परीक्षा का रद्द होना बिल्कुल तय है, VDO 18 की तरह, यानी कि मंडी परिषद की परीक्षा भी दोबारा होगी, विज्ञापन संख्या पाँच बटे दो हज़ार अट्ठारह। तो जितने भी छात्र हैं मंडी परिषद वाले, वो भैया इसका भी री एग्जाम की तैयारी करते रहें, ठीक है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं फॉरेस्ट गार्ड और एएसओ के रिजल्ट को लेकर। देखिए फॉरेस्ट गार्ड के रिजल्ट को लेकर जानकारी ये है कि देखिए आज PET 2022 का रिजल्ट जारी हो जाएगा और फिर उसके बाद UPSSC के कंप्यूटर ऑपरेटर के परिणाम का नंबर है, ठीक है। क्योंकि आज PET 2022 का रिजल्ट जारी होते ही UPSSC का काम है कंप्यूटर ऑपरेटर का परिणाम जारी करना, और UPSSC तुरंत कंप्यूटर ऑपरेटर के परिणाम पर काम शुरू कर देगा और दस दिनों के अंदर अंदर आपको कंप्यूटर ऑपरेटर का परिणाम भी देखने को मिल जाएगा। देखिए UPSSC पूरी तरीके से बार-बार तेजी से काम कर रहा है और पिछले कुछ दिनों में इन्होंने कई परिणाम जारी किए हैं, ठीक है। तो UPSSC काम है अब कंप्यूटर ऑपरेटर, और कंप्यूटर ऑपरेटर का परिणाम दस दिनों के अंदर आप मानकर चलिए, यानी कि दो या तीन तारीख तक आपको ये परिणाम भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फॉरेस्ट गार्ड के परिणाम पर काम शुरू होगा और आप ये मानकर चलिए कि फरवरी लास्ट तक आपको फॉरेस्ट गार्ड का परिणाम भी देखने को मिल जाएगा। तो फॉरेस्ट गार्ड के बारे में अपडेट दोस्तों ये है। अब बात कर लेते हैं एएसओ के रिजल्ट की। देखिए एएसओ का आपका रिजल्ट जो है ये भी फरवरी में UPSSC जारी करने की तैयारी कर रहा है, ठीक है। अब कौन सा पहले जारी होगा अभी इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते, या तो पहले फॉरेस्ट गार्ड जारी हो जाए या पहले एएसओ जारी हो जाए, क्योंकि दोनों परिणामों पर UPSSC समानांतर रूप से काम शुरू करेगा, ठीक है, और इन दोनों परिणामों पर एक साथ काम शुरू होगा। तो फरवरी में ये दोनों परिणाम आप मानकर चलिए, फॉरेस्ट गार्ड भी और एएसओ भी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं यूपीपीसीएस 2023 के notification को लेकर। देखिए पीसीएस 2023 का जो विज्ञापन है इसमें 300 प्लस पदों का अधियाचन आयोग को यानी कि यूपीपीएससी को मिल चुका है।
ठीक है, और रही बात कि इसका विज्ञापन कब तक जारी होगा, तो आप ये मानकर चलिए कि आने वाले 10 दिनों के अंदर आपको पीसीएस 2023 का notification देखने को मिल जाएगा। तो जिन छात्रों का सपना है पीसीएस बनने का, वो बिल्कुल तैयारी जी जान से करते रहें और मई में आपकी परीक्षा प्रस्तावित है, आप सबको पता ही होगा। तो बहुत जल्द आपको 10 दिनों के अंदर विज्ञापन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये हो गई कुछ खबरें यूपी ट्रिपल एस सी की और पीसीएस 2023 के विज्ञापन को लेकर, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी ही और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।